नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवर इंडियो और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन बहुत स्वागत है आपका भरत अपनाई में आज हम बात करेंगी 2020 से लेकर 2021 के सबसे बड़े मुद्दे की जिस पर पिछले एक साल से बहस हो रही है आंदोलन हो रहा है विपक्ष सरकार को घेर रहा है मैं बात कर रही हूँ कृषी कानून बिल की और उसके खलाफ चल रहे किसान आंदोलन की दरसल पिछले एक साल से नए कृषी कानून को लेकर काफी ववाल हुआ है किसान अपनी मांगों को लेकर दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स पर बैठे रहे तो एक साल बाद आखिरकार पियम मोदी देश को संबोधित करने आते हैं और कृषी कानून वापस लेनी की खोशना करते हैं जिसके बाद किसान नेताओं की मांग होती है कि कृषी कानून वापस लेने से आंदोलन खत्म होने वाला नहीं है जो अनने मांगे हैं उन पर सरकार को बात करनी होगी और मांगे पूरी करनी होगी वरना किसान घर वापस नहीं जाएंगे फिर तारीक आई 29 नमबर 2021 संसत के विंटर सेश्चन के पहले दिन ही किशी कानून वापसी बिल दोनों सदनों में पास हो गया ये बिल अब राश्पती के पास भीचा जाएगा केंडरे कुशी मंतरी नरेन सिंग तोमर ने राजसभा में विधेक पेश किया इसके तुरण बाद ही विपक्षी दलो ने हंगामा शुरू कर दिया वहीं बढ़ते हंगामे के बीच ही राजसभा में बिल पास करा लिया गया वहीं लोगसभा कल सुभा 11 बै तक के लिए इस थागित कर दी गई है लोगसभा में विंटर सेशन शुरू होते ही कृशी मंतरी तोमर ने कृशी कानून वापसी का बिल पेश किया जो पास भी हो गया है इसके बाद कॉंगर्स समेत अने विपक्षी दलो ने कानून वापसी पर चर्चा की मांग को लेकर हंगामा शुरू कर दिया लोगसभा स्पीकर ओं बिल ने विपक्ष से कहा कि आप चर्चा चाहते हैं तो हम वो कराने को तयार हैं लेकिन विपक्ष ने नारे बाजी जोरी रखी इसके बाद लोगसभा की कारवाई दो बजे तक के लिए स्थागित कर दी गई इस बीच से किसान मोर्शा की लीडर आकिश्टी कैट कहते हैं कि कुष्वी कानून वापस हो चुके हैं लेकिन अब विवस्पी और कानून की सवस्याओं पर चर्चा होनी चाहिए हम 4 दिसंबर को एक बैटक करेंगे और उस पर अंदोलन की दिशा तैकी जाएगी तब तक हमारा अंदोलन जारी रहेगा मोदी ने सत्र से पहले की थी श्वांती बनाया रखने की अपील संसत की शीतकाली सत्र की कारवाई शुरू होने से पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने राजवितिक दलों से श्वांती और मर्यादा बनाया रखने की अपील की पियम ने कहा कि संसत में सवाल हो लेकिन श्वानती भी बनी रहे हमारी पैचान इस बात से हो कि हमने सदन में कितने घंटे काम किया ना किस बात से कि सदन में किसने कितना जोर लगा कर संसत को रोका प्रधान मंत्री का इश्वारा विपक्ष के हंगामे की तरफ था देश आज़ादी के अमरित महुत्सव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आज़ादी के अमरित महुत्सव के निमित रचनात्मक सकारात्मक जन हित के लिए राष्ट्रहित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आज़ादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है ये खबरें ये अपने आप में भारत के उजबल भविश्य के लिए शुप संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्षम है हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का यह सत्र और आगे वाने आज वाले भी सत्र आजहादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरीट था आजहादी के अमरुत महोत्सम का जो स्पिरीट है उस्पिरीट के अनुकूल संसत भी देश हित में चर्चाएं करे देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजे देश की प्रगति के लिए नए उपाय खोजे और इसके लिए यह सत्र बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्मग निर्णवा वाला बने मैं आशा करता हूँ कि भविश्य मैं संसत को कैसा चलाया कितना अच्छा कंट्रिबिशन किया उस तराजू पे तोला जाए नकी किसने कितना जोर लगा करके संसात के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसत में कितने घंटे काम हुआ कितना सकालत वक काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विश्य पर चर्चा करने के लिए त्यार है खुली चर्चा करने के लिए त्यार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तैया रहे है और आज़ादी के अमरुत भावत्साओं में हम ये भी चाहेंगे कि सवाल भी हो सवाल भी हो सवाद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के खिलाब सरकार की नीतियों के खिलाब जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युआ पीडियू को काम आए हैं इदर कुशी कारणों की वापसी की मांग को रेकर कॉंगर्स ने संसद परिसर में धर्ना दिया दोर हाउस में पास किया गया और अपर हाउस में हम एचाते थे कि हमारी जो नोटीस 267 गूल्स के तहब दी गई थी जिसमें हम एक आहद हमने यह कहा है कि उस नोटीस के तहट एक तो जितने फॉर्म बिल्स तीन फॉर्म बिल्स जो विड्राव किये इसका तो हम स्वागत करते हैं सपोर्ट करते हैं इसमें कोई संशय नहीं हैं इसका कोई गैर अर्थ निखानने की ज़रूरत नहीं है हम जो तीन फैक्ट नोने विड्राव किया है इसके समफन में हम हैं लेकिन हम यह चाहते हैं कि उसका उसके पूपर भहस हो जाए है क्यों इतना देर हुआ क्या हुआ यह सारी चीज़े आ लगिंगे लगिंपूर खेर का इंसिडेंट आ जाएगा दूसरी चीज़े भी आ जाएंगी तो इसलिए हम चाहते हैं फुल डिसकेशन उसके उपर और उन्होंने टालने की यह कोशिश कर रहे हैं कि इस सब पहले सदन में रिपील बिल्स पे कभी भी डिसकेशन नहीं कि आप अक्षब कीजिए मैं आपके सामने सत्रा इसे बिल दिखाना चाहता हूं जो सत्रा बिल में भैस इससे पहले पोचुकी है कर चुके हैं अलाव कर चुके हैं तो हम जी चाहते हैं कि इस बिल पर चर्चा हो टिबेट हो जनता को मालुम हो और किस डंग से आज उन्हों कि इस बिल को लाया है और इसको घड़बड़ी में करके यह सुबूत करना चाहते हैं कि हम किसानों के नेवर में हैं और किसान के पक्ष में हैं जो हम डिमांड करने वाले जो मिनिमन सपोर्ट प्राइस का है जो एक इलेक्रिसिटी बिल का है इसमें कॉंग्रेस की कारवाक अध्याक्ष सोनिया गांधी और आहुल समेथ पार्टी नेता शामिल हुए आजी संसद में कृशी मंत्री नरेन सिंग तोमर कृशी कानून वापसी बिल पेश कर दोनों सदनों से पास करा ले गए छे रिपील और चोदो से ज़ादा बिल को रिपील किया गया था फिर विए उस समाई चार्चा हुई थी लेकिन इस बीच विपाक्ष लगातार हंगामा करता रहा और कई मिपाक्षी नेताओं ने सरकार पर सवाल उठाए तीन कृशी कानून की बापसी वाले बिल को लोगसभा राजसभा की मज़ूरी मिल गई के बाद कॉंग्रस नेता राहूल गादि ने प्रेस कॉन्फराइंस करं इस सरकार पर निशाना एन ने कहुआ कि जिस्तवा निकार्ण से प्र कानून को रत माद चीज़ के बहुदिक तरो कर दिकार्चा से ह okay जो छीने संसद से सर्चा का धिकारफेज हैं जरब गोख प्रकार से देश की सफलता है, मगर जिस प्रकार से ये कानून रद किये गए, बिना कोई डिसकाशन, पार्लिमंट में इसके बारे में चर्चा नहीं होने दी, ये दिखाता है, कि सरकार डिसकाशन से डरती है, और दिखाता है कि सरकार जानती है, कि उन्होंने गलत काम किया, और सरकार डरती है, डिसकाशन, जो हमारे किसान भाई, शहीद हुएं, उनके बारे में है, वो जो 700 किसान, इन्होंने अपनी जान दी, उनके बारे में डिसकाशन होना था, डिसकाशन ये भी होना था कि ये जो किस्वानों के खिलाफ कानून बनाए गए इसके पीछे किस की शक्ती थी कौन सी शक्ती थी ये क्यों किये जा रहे थी क्यों बनाए गए डिसकाशन मस्पी पे भी होना था और जो किस्वानों की समस्या है उस पर होना था लखिंपूर खेरी और इनके जो होम मिनिस्टर हैं उन पर डिसकर्शन होना था वो तो सरकार ने होने नहीं दिये मगर सरकार की दिमाग में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है वो सोचती है कि जो गरीब लोग हैं किसान लोग हैं मजदूर लोग हैं उनमें कोई शक्ती नहीं है उनको दबाया जा सकता है और इस एपिसोड में ये दिखाया है कि किसानों को, मज़़ूरों को, गरीब लोगों को, कंजोरों को हिंदुस्तान में दबाया नहीं जाए ये जो तीन कानून थे ये किसानों पर आकरमन था, मज़़ूरों पर आकरमन था मगर किसानों और मजबूरों की जो डिफिकल्टीज में मुश्किले हैं वो MSP, करदा माफी वो लंबी लाइन, लंबी लिस्ट और वो अभी तक मतलब उनके मांगे हैं और उनको उनका हम समस्थन करें 2014 से लेकर ये सरकार 6 रिपिल बिल, रिपिलर एमेंजमेंट 6 बिल लाए हैं और इसमें 1439, 1439, 1429 ये कानूनों को अपसोलेट बताते हुए, ये पुरानी बताते हुए सारे को वापसी ले लिया गया, रिपिल कर दिया गया तो रिपिल की मसला आज नहीं, जब से सदर नहीं रिपिल तब से चलते हैं, लेकिन ऐसा कभी हम नहीं देखा कि रिपिल के समाई बीना चर्चा रिपिल होते हैं, सरकार को इतना डर क्यों है कुझे पता नहीं, हम तो और कुछ नहीं, हम चर्चा मांगा था, बिल के, बिल देखिया क्या लिख्था है बील्स फॉर कॉंसिडर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर लेका मोखा ही नहीं देते हैं आज बीसकी की मीटिंग भी बुलाई थी उस तवे हम लोग मांग रखकता कि फ़ार्म लौपे हमें समझ दिया जाए उस समय भी सरकार हमें समय की बारे में कुछ सुचित नहीं किया दुस्रे बिलों पर समय है दुस्रे बिलों के लिए समय तही है लेकिन फार्म बिल के लिए कोई समय तही नहीं हुआ इसका मतलब यह है किसानों की दबाओ में आके सरकार मान तो लिए है यह फार्म बिल की वापसी लेकिन दिल से नह काने का कुछ यह सरकार भी ओईसार रवया अपनाते हैं इसलिए हमारी यह मांग था कि हम किसानों के लिए कानूनी कबच की तहट यह मिनिमम सपोर्ट प्राइस नुन नतम सहाक मौलकी मांग साथ-साथ भर जी केस की वापसी और किसानों को आर्थिक मौपजा और इसके साथ लोखिमपुर खेरी की घटना की बजाए चलते मंची को बर्खास करने का सारे मांग हम रखने के लिए बिल्कुल तयार बैठाता लेकिन ये सरकाट डड़की मारे सर इस रिपील बिल्ज के तो हमने पूरे सदन के सारे मेंबर्स फागत करते हैं कोई भी इसके विरोध में नहीं क्योंकि ये किसानों का मुद्दा है सर अपने मुझे पर्मेशन दिया और खास करके अपने विचार को इस सदन में रखने के लिए और तीनी जो खालने कानून थे आख्रिय में सरकार को ये इसके बारे में इसका प्रतिक्या क्या हो रहा है देश में किस डंग से इसको स्विकार क्या जा रहा है ये सभी मालूम होने के बाद अब ये तीन बिल उन्होंने वापिस ली अब वापिस लेने के बाद मेरा ये उनसे गुजारी से ठीक है एक साल तीन मैने के बाद आपको ध्यान प्राप्थ हुआ और आपने बिल को वापिस लिया लेकिन आपको मालूम है साथ तो इस अंदोलन में किसान अंदोलन में और इस अंदोलन से डाइरेक्ली इंडाइरेक्ली इस सदन के सभी सदश जुड़े हुए है और सभी ने मदद की है लेकिन वह क्या चीस बिल के लिए जो बिल यहाँ पर प्रस्ताप किये उस वक्त सभी सदश ओने चाहे हो लोर हाउस हो अपर हाउस हो और एंजीवोस और किसान संगटन सभी लोगों ने विरोध किया और उन्होंने कहा यह बिल किसानों के हित में नहीं है और किसानों के विरोध में है इससे किसानों को कोई फाइदा नहीं होगा इसलिए इस बिल को आप वापिस लिजिए ऐसा एक साल तीन महिने से एजिटेशन चला था करवाही को लेकर मोदी के चार संदेश भी सामने आए पहला मोदी ने कहा कि हमने देखा है कि पिछले दिनों समिधान दिवस भी नई संकल्प के साथ समिधान की आत्मा को चरितार्थ करने के लिए सभी के दाइत की संबन में पूरे देश इसे संकल्प किया इन सब को देखते हुए हम चाहेंगे कि देश भी चाहेगा हर नागरिक चाहेगा कि ये संसद सत्र और आगे आनिवाला सत्र आज़ादी की दिवानों की भावना हो और अमरित मोहसब की भावना की लिहास से संसद भी देश हित में चर्चा करें दूसरा प्रधार मंत्री ने कहा कि आशा करता हूँ कि भविश्य में संसद को कैसे चलाया कितना अच्छा योगदान किया सतराजू पर तौला जाए किसने कितना जोर लगाया संसद को रोका ये मांडन नहीं है ये मांडन होगा कि संसद में क इतने घंटे काम हुआ सरकार हर मुद्डे पर चर्चा अर्फ एकाप देनी को तैयार है संसर के हिला ने कहा कि नए वरेंट की खबरें भी हमें और सतर्क सजग करती हैं। मैं संसत के सभी साथियों को सतर्क रहने की प्रापना करता हूं। सत्र में देशित के निर्ने, तेजी से और मिलचुल कर हम कर सकते हैं। साल भर से जारी क्रिशी कानून के खिलाफ आंदोलन। ये तीनों कानून पिछले साल के इंद्र सरकार ने पारित कराये थे। जिनने विपक्षी दलों से लेकर किसान संगचनों तक के अभूत पूर विरोध का सामना करना पड़ा। इन कानूनों के वापसी के लिए किसान संगचन पिछले एक साल से दिल्ली की सीमाव को घेरे बैठे हैं। लगतार विरोध के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने 19 नमंबर को इन कानूनों को वापस लेने की खोशना की थी। इस सत्र में 25 बिल और पेश करेगी सरकार। कोई किसान ने ता राकिश ट्रिकेट लगाता है, इससा अंदलोन को लेकर मुखर है। कभी वो कहते हैं कि 26 जन्वरी दूर नहीं, तो कभी कहते हैं कि MSP एक बड़ा सवाल है, उस पर सरकार बातचीत करे। इसके लावा प्रोडूशन पर एक बड़ा मसला है, उस पर बातचीत करें, 10 साल पुराना ट्रैक्टर का विश्य है, उस पर चर्चा करें। उन्होंने कहा कि जब विपक्ष कह रहा था कि MSP पर चर्चा हो, तो उस पर हो, राकेश टिकैट कहते हैं कि विपक्ष ये बिल्कुल ठीक कह रहा है, कि MSP पर कानून बने, उन्होंने कहा कि वे चाहते हैं कि MSP पर कानून बने, राकेश टिकैट ने कहा कि विश्य कानून ब सारत सरकार जो गुंडागर्दी करना चाहते हैं वो गुंडागर्दी नहीं उनकी चलेगी बहुत जेल लिया किसान ने एक साल अपने दिमाग ठीक करके एमेसपी पे गारंटी कानून बना दे नहीं तो हम वेके वही हैं 26 जनवरी कोई दूर नहीं है यह 26 जनवरी भी आई है और यह देश का चार लाग टेक्टर भी आई है और यह देश का किसान भी आई है अपने दिमाग ठीक करके बात कर लें एमेसपी पे कौन लेगा यह सीड़ बिल लेका होंगे चार दिन बाद में उसको कौन लेगा पैसे साइड़ बिल है डेरी की पोलिसी है जो किसान क्रेडिट कार्ड है बैंकिंग वे वेस्ता है उस पर कौन बात्चीत करेगा सरकार यह चाहती है कि हम बगेर बात्चीत के य सरकार ना रहे हैं अब प्लेट फाराम बिल्कुल साप करकर जाएंगे इस बात करें बगेर जाएंगे नहीं एक बात्चीत का रास्ता खोलका सरकार सजाएंगे आप उनकी समझ में आज आज़ाएं दस दिन मां जाए इस महीं नहीं के लाश्ता का जाएं जन्वरी मां तो कृशी कानून वापसी बिल लोग सभा राजसभा दोनों से पास करा दिया गया है अब राश्पती के सामने इसे रखा जाएगा लेकिन विपक्ष अभी लगातार हंगामा कर रहा है MSP पर कानून को लेकर किसान संगचन हंगामा कर रहे हैं कि MSP पर कानून बनना चाहिए तो अब देखना होगा कि आने मेल समय में ये जो किसानों का अंदोलन है वो क्या रंग लेकर आता है फिलाल के लिए इतना ही आप बने रहे हैं न्यूस वाल इंडिया के साथ